नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है दोस्तों Hypericum Perforatum, जिसे हम Hypericum के भी नाम से जानते हैं। दोस्तों यदि आपको कभी ना कभी शरीर में चोट लगी होगी और चोट जब आपको लगी है, दर्द आपका बिल्कुल भी ठीक नहीं हो रहा है, आपने आर्निका यूज़ करी है, रूटा यूज़ करी है, रेस्टॉक्स मेडिसिन यूज़ करी है, काफ़ी मेडिसिन आपने यूज़ करी है, सिम्फाइटम यूज़ करी है, फिर भी आपका दर्द ठीक बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, तो Hypericum मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिव है। आज के इस वीडियो में मैं आपको Hypericum मेडिसिन के बारे में पूरी जानकारी दूंगा, किन किन कंडीशनों में हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, हमारे शरीर में क्या साइन एंड सिम्टम देखने को मिलेंगे तो आपको इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, किस पोटेंसी में आपको इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, क्या आपको 30 पोटेंसी में यूज़ करना चाहिए, क्या 200 पोटेंसी में यूज़ करना चाहिए, किस पोटेंसी में यहाँ सबसे अच्छे रिजल्ट्स देती है, कब हमें रिपीटेशन करना चाहिए। थ्री मेडिसिन के साथ इसका कंपैरिजन किया जाता है। पहले नंबर पे आता है दोस्तों आर्निका, दूसरे नंबर पे आता है Hypericum और तीसरे नंबर पे आता है दोस्तों रूटा। तीन मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। कब हम पेशेंट्स को किस कंडीशन में कौन सी मेडिसिन देनी चाहिए, पांच ऐसी मेडिसिन बताऊंगा जो आज तक कभी किसी ने आपको वीडियो में सिंपल तरीके से बिल्कुल भी नहीं बताई होगी। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझें, मेडिसिन का यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि सभी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके और हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपसे बिल्कुल ही मिस ना हो सके। तो चलिए दोस्तों जानेंगे Hypericum Perforatum मेडिसिन के बारे में। दोस्तों चोट का जब भी कभी नाम आता है तो आर्निका का सबसे पहले नाम आता है। दोस्तों आर्निका के बाद काम करने वाली बहुत ही effective homeopathic medicine hyper, Hypericum perforatum medicine है। रूटा उसके बाद इस मेडिसिन का नाम आता है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं तीन मेडिसिन जिसके साथ क्यों कंपैरिजन हम कर रहे हैं। पहले नंबर पे दोस्तों यदि हमें कहीं भी चोट लगी है, यदि हमें ब्लड आया है, यदि मांसपेशियों में कभी चोट लगी है, तब हमें पेशेंट्स को आर्निका मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। मैं सिंपल तरीके से 10 मिनट के अंदर पूरा यह वीडियो खत्म कर दूंगा। मांसपेशियों में चोट लगी है, हमारा हाथ है, मांसपेशियों में चोट लगी है, हमें पेशेंट्स को आर्निका देना है, चाहे खून निकला है चाहे नहीं निकला है, मांसपेशियों में चोट लगी है, पेशेंट्स को हमें आर्निका देना, सादी सिंपल एक सीधी बात। नेक्स्ट मैं आपको बता रहा हूँ बता रहा हूँ Hypericum Perforatum का वेल मार्क की नोट सिम्टम। यदि हाथ के अंदर जो छोटे छोटे तंतुए होते हैं, हड्डी के ऊपर जो रेशे होते हैं, नर्व्स होती है, उसमें यदि चोट लगी है तो पेशेंट्स को हमें Hypericum Perforatum मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। और यदि चोट अंदर लगी है तो पेशेंट्स को रूटा मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। बहुत सारे पेशेंट्स हमारे पास ऐसे आते हैं जो हमें यहाँ कंप्लेंट करते हैं कि यहाँ हमें काफ़ी लंबे समय से चोट लगी है, वह बिल्कुल भी ठीक नहीं हो रही है। हमने आर्निका यूज़ कर लिया, रेस्टॉक्स यूज़ कर लिया, सिम्फाइटम यूज़ कर लिया, काफ़ी मेडिसिन यूज़ कर ली, ठीक बिल्कुल भी नहीं है। बहुत सारे सर्जन को दिखा लिया, बहुत सारी मेडिसिन यूज़ कर ली। उस कंडीशन में पेशेंट को Hypericum Perforatum 30 मेडिसिन में 30 पोटेंसी में देने की आवश्यकता है। बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। रूटा हमें पेशेंट्स को कब देनी चाहिए? जब हड्डी के अंदर चोट लग जाती है, जब पेशेंट्स का एक्सीडेंट हो जाता है, हड्डियाँ नहीं जुड़ती, तब पेशेंट्स को हमें रूटा मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। उस कंडीशन में हमें पेशेंट्स को रूटा देनी चाहिए। ये तीन मेडिसिन के साथ इसका कंपेरिजन किया जाता है। लक्षण साथ में बताते चलूँगा, वीडियो के पोटेंसी वीडियो के लास्ट में बताऊँगा और पांच ऐसी मेडिसिन बताऊंगा जो आपने कभी तक सिंपल भाषा में नहीं समझी होगी, जैसे मैंने अभी समझाया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Hypericum Perforatum के बारे में। पहले नंबर पे सिम्टम आता है दोस्तों, यदि आपको कभी भी कहीं भी चोट लगी है, बचपन में यदि कभी चोट लगी है तो उस कंडीशन में आपका दर्द बिल्कुल भी नहीं ठीक हो रहा, तो Hypericum Perforatum 30 पोटेंसी में चार बूंद सुबह चार बूंद शाम को कंटिन्यू वन मंथ तक यूज़ करें, आपकी दर्द की कंडीशन पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। यदि आपकी नर्व्स में कभी दर्द हो तो। बहुत सारे पेशेंट को Sciatica की, यदि आपको Sciatica की प्रॉब्लम है, Sciatica को जब दर्द है एक पर्टिकुलरली पार्ट से होती है, कभी नीचे की ऊपर आता है, कभी ऊपर की ओर जाता है। Sciatica का जो दर्द होता है खासकर नीचे की ओर आता है, पर बहुत सारे पेशेंटों में हमें देखा है जब नर्व्स का दर्द होता है तो ऊपर तक जाता है। तब यदि वह दर्द बना हुआ है तो पेशेंट को Hypericum Perforatum 30 पोटेंसी में मेडिसिन दे, सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू वन मंथ तक पेशेंट्स का जो तकलीफ है, नर्व्स में जो तकलीफ है, वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं। दोस्तों यदि आपको कभी भी कहीं भी चोट लगी है, यदि वहाँ पे सड़न पैदा होने लगी है तो पेशेंट्स को Hypericum मेडिसिन 30 पोटेंसी में दें, सड़न गलन भी बंद हो जाती है इस मेडिसिन से। बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। दोस्तों Hypericum Perforatum मेडिसिन का यूज़ तंतुओं में यदि कभी चोट लगी है तो उस कंडीशन में आपको यूज़ करना है। यदि आपकी कमर में हमेशा दर्द बना रहता है, इसका यह एक बेलमार्क की नोट सिम्टम है। हमारे बैक साइड में यहाँ पे हड्डी में दर्द बना हुआ है और वह दर्द अंदर से परेशान कर रहा है, दर्द ऊपर से लेके नीचे तक आता है, हल्का सा इलेक्ट्रिक लाइक पेन होता है, तो उस कंडीशन में Hypericum Perforatum 30 पोटेंसी में चार बूंद सुबह चार बूंद शाम वन मंथ तक पेशेंट को दी, यह तकलीफ पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखे हैं। दोस्तों बहुत से लोगों को आपने देखा होगा सर्वाइकल की प्रॉब्लम होती है, यहाँ पे हमेशा दर्द बना रहता है अंदर की ओर, वर्टेक्स के पास हमेशा प्रॉब्लम बनी रहती है और यह दर्द होकर ऊपर हेडेक की प्रॉब्लम होने होने लगती है, तो पेशेंट को Hypericum Perforatum मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। चार बूंद सुबह चार बूंद शाम थर्टी पोटेंसी में आपको यूज़ करना है। टू हंड्रेड पोटेंसी में कैसे यूज़ करना है वीडियो के लास्ट में बताऊँगा, बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों यदि आपके घुटने में हमेशा दर्द बना रहता है, कभी चोट लग गई है, चोट लगने के बाद अंदर तंतु में हमेशा दर्द बना रहता है, तो उस कंडीशन में पेशेंट को Hypericum Perforatum 30 मेडिसिन में 30 पोटेंसी में आप यूज़ करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। एक वेलमार्क की नोट सिम्टम आपको शुद्ध हिंदी भाषा में समझा रहा हूँ।
ब्रूस्ड फीलिंग, यदि आपको कहीं भी कुचल गया है, हिंदी भाषा कुचल गया, आपने दरवाज़ा बंद किया, दरवाज़ा बंद करते हुए यहाँ पे चोट लग गई, ना ही ब्लड आया ना ही कुछ आया, कुचल गई, अंदर चोट लग गई, तो उस कंडीशन में वह दर्द हमेशा बना रहता है। जब भी बारिश का मौसम आया, कुछ भी हुआ, वहाँ दर्द बना रहता है, तो पेशेंट को हमें Hypericum Perforatum 30 पोटेंसी में 4 बूंद सुबह 4 बूंद शाम को कंटिन्यू 1 मंथ तक मेडिसिन आप यूज़ करें, हंड्रेड परसेंट, एक सौ एक परसेंट आपको रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। बहुत ही अच्छा काम करती है, बहुत ही इफेक्टिव इसके रिजल्ट्स देखने को मिले हैं। दोस्तों नेक्स्ट लक्षण आता है, कहीं भी आपको चोट लगी है, आपने देखा होगा एक्सीडेंट हो गया, एक्सीडेंट होने के बाद पेशेंट्स को मसल्स में चोट लगी है तो खून आया है तो आर्निका दें। यदि चोट लगी है, कुचल गया है, दब गया है, हड्डी में भी चोट लगी है, फ्रैक्चर हो गया है, फ्रैक्चर ठीक हो गया, उसके बाद भी हड्डी की तंतुओं में दर्द बना रहता है, किसी भी एनी एज ऑफ ग्रुप में यदि आप मेरा यह वीडियो देख रहे हैं, आपको जानकारी अभी मिली है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम Hypericum आप यूज़ करें, Hypericum बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स, बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिले हैं। दोस्तों यदि आपको जबड़े में दर्द होता है, आपने देखा होगा जबड़े में हमेशा दर्द बना, हिंदी भाषा प्योर हिंदी, जबड़े में दर्द होता है, ये हमारा जो जबड़ा है यहाँ पे दर्द बना रहता है, दांत निकल जाते हैं, ऑपरेशन हो जाता है, दांत निकल जाते हैं, वहाँ पे हल्का हल्का दर्द बना रहता है। जब भी बारिश का मौसम आता है नर्व्स का दर्द बना होता है, आप डॉक्टर के पास जाते हैं, नर्विजिन एन पी बहुत सारी नर्व की वहाँ पे गोली दे दी जाती है, कोई आराम नहीं आता, वहाँ पे Hypericum Perforatum 30 पोटेंसी में यूज़ करें, आर्निका का साथ छोड़ दे, Hypericum Perforatum में यूज़ करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आपकी जो तकलीफ है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी, इस बात का हमेशा ध्यान रखें। चलिए ये तो होगा सिम्टम Hypericum Perforatum hindi भाषा में समझाया आपको। ब्रूज्ड फीलिंग, कुचल गया हो, कुचल गया हो, कहीं भी कुचल गया हो, किसी भी तरह से हड्डी में कुचल कुचलन होगी, पैर में दर्द हो रहा है, हाथ में दर्द हो रहा है, बैक साइड में दर्द हो रहा है, सर्वाइकल में दर्द हो रहा है, सिर्फ नर्व्स का दर्द है, तंतुओं का दर्द है, तब आपको Hypericum Perforatum यूज़ करनी है, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। हाँ, तीन मेडिसिन के साथ इसकी तुलना हो गई। अब पांच ऐसी मेडिसिन आपको बता रहा हूँ, पहले डोज समझा देता हूँ। डोज क्या है दोस्तों, Hypericum Perforatum यदि आपको चोट काफ़ी लंबे समय से है, स्टार्टिंग हो रही है या काफ़ी लंबे समय से 200 पोटेंसी में यूज़ करना है, 4 बूंद सुबह 4 बूंद शाम को कंटिन्यू 15 दिन तक। इसके बाद मेडिसिन आप बंद कर दें। यदि जब आपको दर्द होता है तब आप मेडिसिन यूज़ करें, आपकी जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। ऐसा ना करें जो मेडिसिन स्टार्ट करें लेते ही जा रही है, 4 महीने 6 महीने लेते जा रहे हैं, ऐसा ना करें। एग्रावेशन भी होता है इस मेडिसिन का, इस बात का विशेष ध्यान रखें, ठीक है। 30 पोटेंसी में 4 बूंद शाम को, 4 बूंद सुबह शाम यूज़ करें।
यदि एक्यूट कंडीशन है, ज़्यादा प्रॉब्लम है, दिन में तीन बार यूज़ करें, फिर दिन में दो बार यूज़ करें, दिन में एक बार यूज़ करें, धीरे धीरे करके मेडिसिन बंद कर दे, एक दो महीने में मेडिसिन बंद कर दे, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। यदि आप मेरा यह वीडियो देख रहे हैं, मेरे को मालूम है बहुत से लोगों को Hypericum Perforatum की जानकारी बिल्कुल भी नहीं है। दर्द चोट में रूटा यूज़ कर ली, आर्निका यूज़ करी, सिम्फाइटम यूज़ कर ली, ब्रायोनिया यूज़ कर ली, पता नहीं तमाम तमाम मेडिसिन यूज़ कर ली, कोई रिजल्ट देखने को नहीं मिले। होम्योपैथिक के बारे में कुछ की कुछ बोलते रहते हैं, यहाँ बिल्कुल भी नहीं है। यदि सिम्टम मैच कर रहे हैं, लक्षण मैच कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलते हैं। Hypericum Perforatum आप यूज़ करें, बहुत ही अच्छे। और उसके बाद सिम्फाइटम के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, वह वीडियो मुझे फॉलो करें, वह वीडियो देखें, उसका भी वेल मार्क की नोट सिम्टम बताऊंगा, एक कॉम्बिनेशन बताऊंगा, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। यदि शरीर में बचपन में कभी भी चोट लग गई है तो उस कंडीशन में आप बहुत ही अच्छा काम करती है। अब अब जानकारी देता हूँ पाँच ऐसी मेडिसिन जो आपको हमेशा काम देगी। पहले नंबर पर आता है दोस्तों आर्निका। आर्निका मांसपेशियों के दर्द में, नर्व्स पेन में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको कहीं भी ब्लड आ गया, यहाँ पे मुझे चोट लगी, यहाँ से ब्लड आ गया, मेरा फेस है, यहाँ पे नीला ना पड़ जाए, यहाँ दाग ना बन जाए, आर्निका वन एम पे यूज़ करिएगा, चार बूंद सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू तीन से चार दिन तक, गारंटेड है। यहाँ पे हरा कभी भी नहीं पड़ेगा, दाग बिल्कुल भी नहीं, बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। दूसरे नंबर पर आता है दोस्तों रेस्टॉक्स। कभी भी सर्दियों में आपको हमेशा दर्द बना रहता है, मौसम चेंजेस होने पर आपको दर्द बना रहता है, तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को रेस्टॉक्स मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों कैलेंडुला। यदि कहीं भी आपको सड़न होने लगी है, कहीं भी आपको गलन होने लगी है, कभी भी आपको घाव हील करना है, तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को कैलेंडुला मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों लीडम पाल। लीडम पाल बहुत ही अच्छा काम करती है। कभी भी आपको कभी कोई डॉग ने काट दिया है या काऊ ने काट दिया है या कैट ने काट दिया है, कुत्ता बिल्ली के काटने पे लीडम पाल एंटी टेटनस मेडिसिन है होम्योपैथिक में। यदि आप तुरंत किसी ने भी आपको काटा है, यदि आप उस कंडीशन में यहाँ लीडम मेडि लीडम पाल मेडिसिन यूज़ करेंगे, एंटी टेटनस मेडिसिन यूज़ करेंगे, तो टेटनस की मेडिसिन, टेटनस का इंजेक्शन लगाने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। बहुत ही अच्छा काम करती है लीडम पाल। यदि सर्दियों में दर्द बना है, हड्डी में दर्द बना है, तो लीडम पाल रूटा का कंपैरिजन किया जाता है, बहुत ही अच्छा काम करती है। सर्जिकल ऑपरेशन हो गए हैं, ऑपरेशन होने के बाद स्टेफिसगिरिया मेडिसिन यूज़ की जाती है। जस्ट ऑपरेशन होके आया है, ऑपरेशन होने के बाद वहाँ पे दर्द ना बना रहे, घाव को वहाँ पे काट दिया जाता है, वहाँ से ब्लड का डिस्चार्ज होता है और वहाँ पे जब ऑपरेशन होता है, ऑपरेशन के बाद पेशेंट्स को स्टेफेगिरिया मेडिसिन देनी दी जाती है ताकि घाव जल्दी हील हो सके। बहुत ही अच्छा काम करती है स्टेफेगिरिया का, बहुत से लोगों ने आपको बताया नहीं होगा। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, जब ऑपरेशन हो गया है, ऑपरेशन होके सीज़र हो गया है, सीज़र होने के बाद काफ़ी ब्लड का लॉस हो जाता है। उसके बाद जब भी मौसम चेंजेस होते हैं, कभी भी वहाँ पे दर्द बना होता है, तो स्टेनम मेडिसिन वहाँ पे यूज़ की जाती है। बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं, बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। स्टेफेगिरिया 200 पोटेंसी में सुबह शाम यूज़ कीजिएगा, कम से कम 10 से 15 दिन तक प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। थोड़ी बहुत प्रॉब्लम बचती है तो रिपीटेशन भी कर सकते हैं। स्टेनम मेडिसिन का भी यूज़ इसी तरह से आप कर सकते हैं। यदि अब नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों, यदि आपको कहीं भी ब्लड बह रहा है, वहाँ पे सड़न होने लगी है, कैलेंडुला साथ में यूज़ कर रहे हैं, ब्लड नहीं रुक रहा है, गन पाउडर उसमें यूज़ किया जाता है। गन पाउडर के बहुत ही अच्छे रोल्स हैं। गन पाउडर थ्री एक्स में भी आप यूज़ कर सकते हैं, दो गोली सुबह, दो गोली दोपहर में, दो गोली रात में। पाउडर फॉर्म में भी आती है और टैबलेट फॉर्म में भी आती है। बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स में देखने को मिलते हैं। यह पांच होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका कंपैरिजन किया जाता है, जो आपको मैं यहाँ सिंपल भाषा में समझा रहा हूँ, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। तो दोस्तों इस तरह से आपको Hypericum यूज़ करनी है। मैंने और भी आपको मेडिसिन साथ में बताई है, बेलमार्क कीनोट सिम्टम बताई है, सिम्टम मैच करके आप मेडिसिन यूज़ करें, बहुत ही अच्छे, बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। माताएं बहनें बहुत ज़्यादा परेशान होती है, हमेशा सीजर होते रहता है, परेशान रहती है, सीजर होने के बाद वहाँ पर दर्द बना होता है, तो उस कंडीशन में आप Hypericum Perforatum यूज़ कर सकते हैं। स्टेफिग्रिया तुरंत ऑपरेशन के बाद यूज़ करते हैं, वह दर्द हमेशा बना रह रहा है तो स्टेनम मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। आपके जो दर्द की तकलीफ है, जो ऑपरेशन हुआ है, सीज़र हुआ है, उसमें जो दर्द बना रहता है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिले।
और अब जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ कुछ परहेज के बारे में, जो मेडिसिन यूज़ करते समय हमें परहेज अवश्य करने चाहिए। पहले नंबर पे आता है कच्चा प्याज, आपको कच्चा प्याज बिल्कुल भी नहीं खाना है। दूसरे नंबर पे आता है कच्चा लहसुन, कच्चा लहसुन का उपयोग आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। यदि सब्जी में डल रहा है तो सब्जी के साथ आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे टमाटर सब्जी में डल रहे हैं तो आप ले सकते हैं। खटाई बिल्कुल भी आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है। जिस प्रकार से मैं आपको बता रहा हूँ, नींबू का अचार या कच्चा नींबू आप रस लेते हैं तो आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। और किसी भी प्रकार का कोई भी अचार खटाई आपको यूज़ नहीं करनी है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। ये परहेज हमें इसलिए करने हैं क्योंकि यहाँ जो मेडिसिन की पावर होती है, जो मेडिसिन का डोज हम ले रहे हैं, जैसे वन एम पोटेंसी, थर्टी पोटेंसी और टू हंड्रेड पोटेंसी में हम इस मेडिसिन को ले रहे हैं, तो इसके डोज को, इसकी जो मात्रा होती है हमारे शरीर में कम असर करती है और हमें कम रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इस तरह से होम्योपैथिक में परहेज किए जाते हैं। आप बिल्कुल परहेज करें और आप हमेशा स्वस्थ रहें, कुशल मंगल रहें। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिले, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।